Ayodhya में राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा से ठीक पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आंध्र प्रदेश के लेपाक्षी में वीरभद्र मंदिर के दौरे पर हैं। यह एक ऐसा स्थान है जो रामायण में महत्वपूर्ण महत्व रखता है। अपने दौरे के दौरान PM Modi ने लेपाक्षी के वीरभद्र मंदिर में प्रार्थना की और तेलुगु में रंगनाथ रामायण की चौपाई भी सुनी। इसके साथ ही PM Modi ने श्री सत्य साई जिले के पलासमुद्रम में National Academy of Custom Indirect Tax and Narcotics के नए अत्याधुनिक परिसर का दौरा किया और नैसीन के नए परिसर का उद्घाटन भी किया। इस दौरान PM Modi ने कहा, आजकल पूरा देश राममय है। प्रभु राम का जीवन विस्तार, उनकी प्रेरणा, आस्था, भक्ति के दायरे से कहीं ज्यादा है।
आजकल तो पूरा देश राममय है, राम जी की भक्ति में सराबोर है। लेकिन साथियों, प्रभु श्री राम का जीवन विस्तार, उनकी प्रेरणा, आस्था भक्ति के दायरे से कहीं ज्यादा है। प्रभु राम गवर्नेंस के, समाज जीवन में सुशासन के ऐसे प्रतीक हैं जो आपके संस्थान के लिए भी बहुत बड़ी प्रेरणा बन सकते हैं। सभी को
पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा, राम राज्य सुशासन के इन्हीं चार स्तंभों पर खड़ा था, जहां सम्मान से बिना भय के हर कोई सिर ऊंचा कर चल सके, जहां हर नागरिक के साथ समान व्यवहार हो, जहां कमजोरों की सुरक्षा हो और जहां धर्म यानी कर्तव्य सर्वोपरि हो।
Academy of Custom Indirect Tax and Narcotics के इस शानदार कैंपस की बहुत बहुत बधाई। जिस राम राज्य सुशासन के इन्हीं चार स्तंभों पर खड़ा था, जहां सम्मान से बिना भय के हर कोई सिर ऊंचा करके चल सके, जहां हर नागरिक के साथ समान व्यवहार हो, जहां कमजोर की सुरक्षा हो और जहां धर्म यानी कर्तव्य सर्वोपरि हो। आज 21वीं सदी के आपके आधुनिक संस्थान के चार सबसे बड़े ध्येय यही तो हैं। एक
इसके साथ ही पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा, नैसिन की भूमिका देश को एक अत्याधुनिक इकोसिस्टम देने की है, एक ऐसा इकोसिस्टम जो देश में व्यापार को आसान बना सके।
एडमिनिस्ट्रेटर के रूप में रूल्स और रेगुलेशंस को लागू करने वाली इकाई के रूप में आपको इस बात को नैसिन का रोल देश को एक आधुनिक इकोसिस्टम देने का है, एक ऐसा इकोसिस्टम जो देश में व्यापार कारोबार को आसान बना सके, जो भारत को ग्लोबल ट्रेड का अहम पार्टनर बनाने के लिए और फ्रेंडली माहौल बना सके, जो टैक्स, कस्टम्स, नारकोटिक्स जैसे विषयों के माध्यम से देश में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को प्रमोट करे और जो गलत प्रैक्टिसेस से सख्ती से निपटे।
वहीं अपने संबोधन के दौरान PM Modi ने कहा, हमने जीएसटी के रूप में देश को एक नई आधुनिकता दी। सात लाख तक हमने टैक्स पर छूट दी। इससे करीब ढाई लाख करोड़ की टैक्स की बचत की गई। आज जब देश का टैक्स पेयर ये देख रहा है कि उसके टैक्स का सही इस्तेमाल हुआ तो वो खुद भी आगे बढ़कर टैक्स दे रहा है। हमने जो कुछ भी जनता से लिया वही जनता को समर्पित कर दिया। यही तो सुशासन है।